Hello everyone, ये question need 2017 में आया हुआ है कि आपको position as a function of time given होता है x coordinate and y coordinate तो acceleration particle का बताना है t equal to 2 second पे ऐसे question j में भी आ चुके हैं और आये हुए हैं तो इसका यह उतलब नहीं कि मैं need के question ले रहा हूँ time given है तो एक बार differentiate करेंगे तो velocity आएगा फिर दो बार differentiate करेंगे तो acceleration आएगा और इस तरीके से कर सकते हैं लेकिन इसको avoid करना direct कैसे करेंगे द्यान से देखो आपको x direction का given है as a function of time तो x is equal to 5t minus 2t square था इसको मैंने compare किया s is equal to ut plus half a t square से क्योंकि यहाँ t square था maximum time की power तो right यहाँ से क्या हो गया half a is equal to minus 2 तो यहाँ से direct acceleration आपका minus 4 so your option will be c right ध्यान रहे direct क्यों कर दिया क्योंकि y जो था उसमें t की maximum power 1 ही थी क्योंकि 0 into t square हो जागा right अगर कुछ नहीं है तो यहाँ पे acceleration y direction का 0 है x direction का minus 4 था इसलिए हो गया अगर इसका भी कुछ होता तो you know total net acceleration का जाता root under of ax का square plus ay का square तो आप इस तरीके से बिल्कुल कर सकते हैं इस question में time का कोई use नहीं है right यह just आपको confuse करने के लिए दिया हुआ है क्यों क्योंकि x direction का acceleration एक constant है time के साथ vary नहीं कर रहा है और y direction का तो 0 ही है तो इसलिए t equal to 2 second पे पूछा है या 4 second या 10 second doesn't matter in this case देखो इस type के question का concept क्या है उसको मैंने again 0 level से high level तक समझाने की कोशिश किये कि अगर माल लिजी कि आपका जो position है वो as a function of time नहीं है constant है तो इस case में तो acceleration 0 हो जागा क्योंकि दो बाट differentiate करेंगे right तो 0 हो जागा case 2 अगर सिर्फ t की power 1 है maximum अगर t की power 1 है तो उस case में भी आपका acceleration direct आप 0 बोल सकतो बट अगर maximum t की power 2 है जो कि यहाँ पे अपने question में था तो maximum अगर t की power 2 तक जा रहा है तो t की power 2 का जो coefficient होगा यहाँ पे ax में direct लिख सकता हूँ कि जो भी coefficient होगा उसका आपको 2 times करना है क्यों क्योंकि आपको मालूम है कि s is equal to क्या होता है ut plus half a t square तो unit t square का coefficient क्या हाफ a तो इसलिए half a यहाँ पे z के बढ़ाबर है तो acceleration क्या हो जागा 2 times of z x direction का वैसे y direction क्या हो जागा ay 2 times of a तो अगर t square तक maximum power जा रही है t ki maximum power 2 तक है तो ts पर का जो coefficient होगा उसका 2 times कर देंगे तो आपको direct acceleration लेगा और x और y direction का गया तो root अंडर करके आप निकाल लेंगे तो net acceleration लेगा जैसे अगर यहाँ पे दियां से देखो तो highest power 3 है तो फिर इस case में क्या करना आपको तो you know acceleration direct भी लिख सकते ह कि यह तो m रहेगा ही इसको एक बार multiply करना है तो 3 और फिर इसका एक power कम करना है तो 3-1 केतना हो गया 2 तो यह आ जाएगा और t की 2 power होता तो t का कोई power नहीं आ रहा है acceleration में right constant हो जा रहा है यहाँ पे 2 power कम कर दोगो तो 1t बज जाएगा तो यह t रहेगा और इसका आपको महलूम है कि n तो रहेगा ही और यह 2 फिर 2-1 तो 1 ही होता right और t square पुरा निकल देगा यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा तो यह आगे आपको acceleration यहाँ पे इस case में जब maximum power 3 होगी तो आपका acceleration as a function of time आएगा इसलिए अगर time given होगा तो वो time put कर करके फिर acceleration निकल सकते हैं for example जैसे इस case में अगर आप ध्यान से देखो position as a function of time given है तो direct acceleration अगर लिखना है तो 4 यह वाला जो है वो 3 और फिर 3-1 right तो 2 और t की power 1 हो जाएगा दो power कम कर देना है फिर plus 2 right इसका 2 आजाएगा and 2-1 तो 1 हो गया right और t square का power खतम कर देना है तो यहाँ पर कोई t नहीं लगा यह सब अपने आप different state होगर के 0 हो जाएगे तो यह आजागा आपका acceleration यहाँ पर again यह function of time है तो जो उस question में time given था वो तभी useful हो जागा जब t की power 3 यह उससे बड़ी हो तो आप t put करेंगे आपका acceleration आजाएगा I hope यह concept समझ में आया होगा एक और example लिया है कि अगर x as a function of time given है तो ax कैसे लिखेंगे डारेक्ट जहां से देखो यह coefficient रहेंगे ही यहाँ 4 है तो 4 एक बार लिखना है और एक बार इससे एक कम तो बस दो ही बार यह कम करना आपको क्योंकि दो बार differentiate करेंगे तो जो power होगा वह और उससे एक कम और T पर पर डारेक्ट दो कम करके लिखना है तो 4 था तो 2 पार कम करतेंगे तो 2 हो जाएगा फिर प्लस यह 5 यह दियां से देखो यह 3 लिखूंगा और फिर इससे कम तो 2 T पर दो पार कम करतेंगे तो सिर क्या बचेगा T फिर प्लस यह 6 और यह सब दो एगेन निकली जाएंगे क्योंकि T खतम हो जाएगा तो यह आपका आगया acceleration डारेक्ट ऐसे आप कर सकते हैं as a function of time है